राजधानी दिल्ली के जहांगीरपुरी इलाके में हनुमान जयंती को लेकर हुए एक जुलूस के बाद हिंसा फैल गई थी, जिसके बाद दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान मीडिया के सवालों का जवाब दिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना ने यह बताया कि इस मामले में अभी तक 23 लोग गिरफ्तार किए जा चुके हैं। इनमें से 8 लोग ऐसे हैं जो पहले भी किसी न किसी केस में आरोपी रहे हैं। इतना ही नहीं, अस्थाना ने यह भी कहा है कि इस मामले में हर एंगल से तफ्तीश होगी। इस हिंसा में प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से शामिल किसी को भी नहीं छोड़ा जाएगा। दिल्ली पुलिस कमिश्नर राकेश अस्थाना से जब यह पूछा गया कि क्या जहांगीरपुरी में हिंसा मस्जिद के ऊपर भगवा झंडे फहराने के बाद हुई, इस पर उन्होंने कहा कि इस बात में कोई सच्चाई नहीं है। विवाद मामूली बात पर शुरू हुआ था, बाद में यह हिंसा में तब्दील हो गया। अस्थाना ने आगे यह भी बताया कि हिंसा में 9 लोग जख्मी हुए हैं, जिनमें 8 पुलिसकर्मी शामिल हैं। यह दर्शाता है कि पुलिस ने दोनों पक्षों को अलग किया, इसके चलते नागरिकों को नुकसान नहीं पहुंचा। इतना ही नहीं, जब अस्थाना से यह पूछा गया कि क्या जहांगीरपुरी हिंसा केस में हो रही कार्रवाई एक तरफा है, तो उन्होंने जवाब दिया कि नहीं, हिंसा में शामिल दोनों पक्षों के लोगों को गिरफ्तार किया गया है। पुलिस कमिश्नर ने अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए यह भी कहा कि इस मामले की जांच क्राइम ब्रांच कर रही है। क्राइम ब्रांच की 14 टीमें बनाई गई हैं, इन टीमों की जांच शुरू हो गई है। उन्होंने यह भी कहा कि एनालिसिस किया जा रहा है, हर एंगल से जांच हो रही है। दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने अंत में ये कहा कि कुछ लोग सोशल मीडिया के माध्यम से यह चाहते हैं कि माहौल ना सुधरे, ऐसे में हम सोशल मीडिया पर कड़ी नज़र रखे हुए हैं। ऐसे लोगों की पहचान की जा रही है जो अफवाह फैला रहे हैं, गलत जानकारी शेयर कर रहे हैं, उन पर भी कड़ी कार्रवाई की जाएगी। जनता अफवाह पर ध्यान न दे, कोई जानकारी चाहिए तो आप सीधे कंट्रोल रूम पर संपर्क करें। इस जांच के साथ साथ पुलिस ने 20 अमन कमेटियों के साथ मीटिंग भी की है। हम कोशिश कर रहे हैं कि पीस कमेटी के माध्यम से संवेदनशील क्षेत्रों में शांतिपूर्ण माहौल बनाया जा सके। ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए punjabkesari.com के साथ।